अलर कोतवाली थाने पुलिस ने इवाक के साथ मारपीट कर पैसे छिनने के मावले में दो नबालिकों के निरुद्ध कर एक आरोपी को गिरफतार किया है कोतवाली थाने के सहाय कुपनी रक्षक हितेंद्र कुमारली बताया कि परिवादी उम्मीद सिंग निवासी रूप ब घर के बाहर मारपीट कर पैसे छिन लिया और फरार हो गए जिस पर पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश शुरू की जिस पर पुलिस ने दो नबालिकों को निरुद्ध कर आरोपी आकाश को गिरफतार कर लिया यह दिनांक चार की रात्री को चार पांथ नो दो गड़ते इसकी रात्री को एक गड़ती जो अस्पिताल से अपने घर जा रहा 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 राश रास्ते में तीन लड़कों ने मिल कर पे उनके साथ मार्किट की इस समंद में मुकदमा दर्ज हुआ हनु संदान से फिनों लड़कों को दस्ताब किया गया जिस में इसे दो रती नावाली की शोर थे जनको नियावनुसार उनको हम संदान किया जाकर मारी नायड़क समझ से किया गया इसरा बती जो भालिक था उसका नाम इसके अपराद प्रमानिक पाई जाने पर मानने कोर्ट में पेस किया जिनोंने जिसी अख्यादेश फरमाए परिवादी को ने सार इसमें जिसने शिकाएटी उमेद पुत्र पुनमल गुजर निवाशी रूप बास किसलिए मार्पीट करी है इन्होंने रास्ते में रोक करके मार्पीट किये पैसे शिने रूप उटकी है इन्हों से जिए को यह सरी है यह प्रदान डाग घर है नंगली सब्सक्राइब से पहले उसके सामने